चे तरह की बिमारियों को जड़ से खत्म करता है ये काढ़ा जी हाँ दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे काढ़े के बारे में जिससे आप कई तरह की बिमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हैं तो हमारे इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखे ये जानने के लिए कि आखिर ये काढ़े कौन से हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नैचरल नुस्खे में जिसमें हम आपको कुदरत के अनमोल, फल, फूल, सबजियों और आपको स्वस्त रखने वाले उनके गुणों से रूबरू कराते हैं। जो जानकारी आजकल की भाग दोड़ भरी जिन्दगी में आप लोगों के लिए बेहत जरूरी होती है। इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं बलड शुगर की। नियमित रूप से सुबह खाली पेट अलसी के काढ़े का सेवन करने से डाइबटीस को कंट्रोल किया जा सकता है। जिससे आप बलड शुगर जैसी बिमारियों से दूर रह सकते हैं। इसके बाद है दोस्तों थाइरोइड, हाइपो थाइरोइड को दूर करने के लिए सुबह खाली पेट एक कप अलसी के बीच का काढ़ा पिए। इसके अलावा इसका सेवन करने से बालों को जढ़ने से भी रोका जा सकता है। क्योंकि थाइरोइड की समस्या में सबसे पहला जो कारण होता है वो हमारे बाल जढ़ना शुरू हो जाते हैं। किसरी बिमारी है जोडों का दर्द। साइटिका, नस का दबना, घुट्नों और जोडों के दर्द में नियमेत रूप से इस काढ़े का सेवन करें। दर्द कुछी दिनों में गायब हो जाएगा। दोस्तों, चौथी बिमारी है हार्ट ब्लॉकेज से जुड़ी होई। नियमेत रूप से अलसी का काढ़ा पीने से आर्टरीज में ब्लॉकेज की समस्या दूर होती है। इसके अलावा इसमें मौजूद ओमेगा-3 शरीर में कॉलिस्ट्रॉल और LDL के स्तर को भी कम करके हिर को उर्जा प्रदान करेंगे। इससे जल्दी वजन कम करने में आपको मदद मिलेगी। और चटी बिमारी है पेट की समस्याओं से चुड़ी हुई। कब्स की समस्या, पेट का दर्द, एसिडिटी, रोजाना नियमित रूप से अलसी के बीज का सेवन करने पर कब्स, पानी में तब तक उबालें जब तक की पानी एक कप नहीं रह जाता, अब तयार काढ़े को छान लें और इसे ठंडा करके पिए, ये काढ़ा कई तरह की बिमारियों में फायदे मंद हैं, जैसा कि हमने आपको बताया कि इसे छे तरह की बिमारियों में इस्तमाल किया जा सक अगर आप चाहें तो काढ्षे की जगे अलसी के बीजों का इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन दोस्तों याद रखेएं कि बीजों को अच्छे से भून कर इसमें भी उतना ही फायदा मिले गा जितना की काढ्षे में मिलता है बस आपको इसका इस्तमाल सही तरीके से करना है हम आशा करते हैं कि हमारे इस वीडियो से आपको लाप जरूर मिलेगा आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में फिर से कोई नया नुस्खा लेकर हम आपके सामने हाजिर हो जाएंगे आपकी राय और सुझाव हम हमारे वीडियो की कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमें बता सकते हैं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल नैचरल नुस्खे और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट कुद्रती नुस्खों से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए